नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Pk educational youtube channal पर। दोस्तों आज का जो हमारा टॉपिक है वो है आईसीटी से information and communication technology paper first और यूनिट नंबर एट, जिसमें आज हम बात करने वाले हैं कंप्यूटर पे, उसके types, characteristics and historical development पे। तो दोस्तों मेरे साथ वीडियो के अंत तक बने रहे। अगर वीडियो पसंद आए तो जरूर वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। तो देखिए सबसे पहले हम बात करेंगे कि कंप्यूटर क्या है, व्हाट इज़ कंप्यूटर। तो कंप्यूटर जो है वो एक ऐसा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है या विद्युत चलित यंत्र है, हिंदी में विद्युत चलित यंत्र बोलेंगे, जो उपयोगकर्ता द्वारा उपलब्ध की गई जानकारी का क्या है, दिए गए निर्देशों के अनुसार प्रोसेसिंग करता है। ऐसा इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस क्या है, कंप्यूटर कहलाता है। यानी कि जो यूजर्स होता है, उपयोगकर्ता होता है, वो जो क्या है निर्देश देता है, उसी के अनुसार क्या है वो कार्य करता है या आंकड़ों को सर्चिंग करता है, प्रोसेसिंग करता है। ऐसा जो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है वो क्या है, कंप्यूटर कहलाता है। कंप्यूटर शब्द की अगर उत्पत्ति की बात की जाए या कंप्यूटर के अगर शाब्दिक अर्थ की बात की जाए तो कंप्यूटर जो है वो अंग्रेजी के कंप्यूट से निकला है, C O M P U T E, compute से निकला है, जिसका जो अर्थ है वह है गणना करना। यह जो है वो गणितीय सवालों को हल करने में पूर्णतः सक्षम है, इसीलिए इसे जो है गणयंत्रक भी कहा जाता है। लेकिन अगर आज के संदर्भ में बात की जाए तो कंप्यूटर जो है वो केवल यहीं तक ही सीमित नहीं रहा है, केवल गणना ही नहीं करता, अपितु इसका जो उपयोग है वो प्रत्येक जो है क्षेत्रों में किया जाने लगा है। जैसे मुद्रण क्षेत्रों में या रेलवे क्षेत्र में, मौसम क्षेत्र में, छायाचित्र, चलचित्र, यानी कि जितना भी क्षेत्र है, हर जो क्षेत्र में क्या है आज कंप्यूटर को क्या है उपयोग में लाया जाने लगा है। इसीलिए आज के युग को क्या है कंप्यूटर का युग भी कहा जाता है। अगर हम बात करें कंप्यूटर के कैरेक्टरिस्टिक्स की तो कंप्यूटर की क्या है, एक नहीं अपितु बहुत सारी विशेषता है जो इसको एक खास जो है डिवाइस बनाती है। जैसे यहाँ पे थोड़ा आप थोड़ा ठीक से देख लेना, क्योंकि यहाँ से जो है एक क्वेश्चन कभी-कभी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि निम्न में से कौन सी कंप्यूटर की विशेषता नहीं है या कौन सी कंप्यूटर की विशेषता है। तो देखिए सबसे पहले जो है कैरेक्टरिस्टिक्स है वो है स्पीड। कंप्यूटर जो है वो मनुष्य और अन्य उपकरणों की अपेक्षा क्या है अधिक तीव्रता से कार्य करता है। सेकंड जो है मेमोरी पावर, स्मृति या जिसको हम हिंदी में बोलेंगे संग्रहित स्मृति। अन्य उपकरण की तरह, अन्य डिवाइस की तरह कंप्यूटर की भी क्या है अपनी एक मेमोरी या स्मृति होती है जो आंकड़ों को संचित या स्टोर करने में सहायक होती है। थर्ड है वो बाइनरी सिस्टम पर आधारित। कंप्यूटर जो है ऐसी मशीन है जो क्या है बाइनरी सिस्टम पर आधारित है, बाइनरी सिस्टम पर कार्य करती है।
नेक्स्ट फोर जो है वो है शुद्धता, एक्यूरेसी। यह एक जो क्या है वो शुद्ध मशीन है, क्योंकि यह कठिन से कठिन गणनाएं भी क्या है बिना किसी गलती के करता है। ऐसा कहा जाता है कि जो गलती है वो इंसान या यूजर्स कर सकता है, लेकिन कंप्यूटर कभी क्या है गलती नहीं करता है। फिफ्थ है मल्टी प्रोसेसिंग डिवाइस, या अर्थात बहुप्रक्रमीय उपकरण है। बहुप्रक्रमीय उपकरण कौन से होता है? ऐसे उपकरण, ऐसे डिवाइस जो क्या है एक समय में एक से अधिक कार्य करने में क्या है पूर्णतः सक्षम होता है, उसे क्या है बहुप्रक्रमीय या मल्टी प्रोसेसिंग डिवाइस कहा जाता है। और कंप्यूटर भी क्या है एक समय में एक से अधिक कार्य करने में पूर्णतः सक्षम है, इसीलिए इसे भी क्या है मल्टी प्रोसेसिंग डिवाइस कहा जाता है या मल्टी प्रोसेसिंग डिवाइस की श्रेणी में रखा जाता है। नेक्स्ट जो है वो है बहुत परिश्रम परिश्रमशील है, अर्थात बिना किसी रुकावट के शुद्धता और यथार्थता से क्या है निरंतर कार्य करता रहता, रहता है। इसीलिए क्या है कंप्यूटर क्या है एक बहुत परिश्रमशील मशीन है, ये भी तो क्या है इसकी एक विशेषता है। नेक्स्ट है कंप्यूटर एक वैविध्यपूर्ण मशीन है, यानी कि एक अद्भुत मशीन है, क्योंकि ये जो है वो कठिन से कठिन गणनाएं करने में क्या है पूर्णतः सक्षम है। फिर उसके बाद बात आती है हिस्टोरिकल डेवलपमेंट ऑफ कंप्यूटर की, या कंप्यूटर के विकास की, कि किस तरह से कंप्यूटर का विकास हुआ। तो कंप्यूटर के विकास की अगर बात की जाए या अगर आप इतिहास देखोगे तो इसका जो विकास है वो एकदम नहीं हुआ है, अपितु धीरे धीरे हुआ है। समय अवधि के अनुसार इसके विकास काल को क्या है हम पांच अवस्थाओं में या पांच स्टेजेस में विभाजित करते हैं। सबसे पहले first generation of computer, second generation of computer, third generation of computer, fourth generation of computer and fifth generation of computer. सबसे पहले हम बात करेंगे फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर की। इसका जो समय काल है वो 1945 टू 1956, 1945 टू 1956 के बीच क्या है माना जाता है। इस जो काल में वो 1946 1946 में इकट और जॉन ने प्रथम डिजिटल कंप्यूटर का क्या निर्माण किया था। इसमें जो है वो वैक्यूम ट्यूब, वैक्यूम ट्यूब का क्या है प्रयोग किया जाता था। इसे एनिक कहा जाता था। इसको चलाने के लिए क्या है अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती थी और ये जो है वो विद्युत ऊर्जा पे आधारित था, अर्थात विद्युत ऊर्जा की सहायता से चलता था। यहाँ पे थोड़ा ये जो वैक्यूम ट्यूब है इसको थोड़ा नोट कर लेना, क्योंकि काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि प्रथम पीढ़ी के जो कंप्यूटरों में है वो किसका क्या है प्रयोग में लाया जाता था। नेक्स्ट है सेकंड generation of computer. इसका जो समय काल है 1956 टू 1963 के बीच माना जाता है, 1956 टू 1963।
इसमें जो है वो वैक्यूम ट्यूब के स्थान पे, जैसा कि आपने अभी पढ़ा कि पहली जो पीढ़ी में उसमें क्या है वैक्यूम ट्यूब का प्रयोग किया जाता था, लेकिन जो सेकंड पीढ़ी के जो कंप्यूटर थे उसमें क्या है वैक्यूम ट्यूब के स्थान पे क्या है ट्रांजिस्टर को क्या है प्रयोग में लाया जाने लगा, जिसके कारण क्या है मशीन के आकार कम हुआ और इसकी तीव्रता भी क्या है थोड़ी ज़्यादा हुई। और इस पीरियड में क्या है मशीनी भाषा के स्थान पे असेंबली भाषाओं का प्रयोग किया जाने लगा। नेक्स्ट है थर्ड generation of computer. इसका जो समय काल है वो 1964 टू 1971 के बीच माना जाता है। इसमें जो है वो कंप्यूटर का आकार और छोटा और स्पीड को और बढ़ावा मिला। इस जो काल में है वो 1958, 1958 में क्या है जैन किल्बी, जैन और किल्बी दो साइंटिस्ट थे, उन्होंने क्या है आईसी चिप का क्या है निर्माण किया। आईसी चिप जिसका पूरा नाम है इंटीग्रेट सर्किट। इसके उपयोग से क्या हुआ, कंप्यूटर का आकार और छोटा होता गया और गति में क्या है और अधिक तीव्रता आने लगी। फिर नेक्स्ट आता है फोर्थ generation of computer, उन्नीस सौ इकहत्तर, नाइनटीन सेवेंटी वन टू आज तक या वर्तमान तक जो भी है, यानी कि 1971 के बाद का जो समय है उस समय के जो कंप्यूटर है उनको क्या है फोर्थ जनरेशन के कंप्यूटर की श्रेणी में रखा जाता है। इस पीढ़ी में जो है वो कंप्यूटर के क्या है प्रोसेसर के आकार में कमी आई, जिसका कारण था यूएसएलआई का आविष्कार होना। USLI means ultra large scale integration, ये भी जो है इसका फुल फॉर्म भी कभी क्या है एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो थोड़ा नोट कर ले। अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन का आविष्कार हुआ, इसके उपयोग से आकार में और अधिक कमी हुई और प्रसंस्करण या प्रोसेसिंग जो क्षमता होती है उसमें वृद्धि हुई। फोर्थ जनरेशन आजकल, मतलब आजकल जैसे आप देख रहे हैं, आप जो है फोर जी यूज कर रहे हैं, four G means fourth generation पे आज क्या है अपना कदम रखे हुए हैं भविष्य में कि भाई फाइव जी आने वाला, five G means fifth generation.
फिफ्थ जनरेशन जो है पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर, पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर। इस पीढ़ी के जो कंप्यूटर के बारे में है अभी कुछ नहीं कहा जाता क्योंकि फ्यूचर को किसी ने नहीं देखा है, लेकिन हम जो है हल्का सा क्या है अनुमान लगा सकता है कि फिफ्थ जनरेशन के जो कंप्यूटर है वो आर्टिफिशियली इंटेलिजेंसी या कृत्रिम बुद्धिमत्ता से क्या है लेस हो गए। आधुनिक टेक्नोलॉजी एवं विज्ञान का उपयोग करके क्या है इसका निर्माण किया जाएगा। ज़्यादा कुछ क्या है इसके बारे में बताना अभी मुश्किल है। तो ये हुई बात कंप्यूटर के विकास की, उसकी अवस्था की। नेक्स्ट जो बात आती है वो आती है types of computer की। Types of computer की, कंप्यूटर के प्रकार। तो देखिए कंप्यूटर के अगर प्रकार की बात की जाए तो इसको हम तीन आधार पे क्या है वर्गीकृत करते हैं। फर्स्ट है on the basis of technology या तकनीक के आधार पे, या हम कह सकते हैं कार्य प्रणाली के आधार पे। इसके आधार पे जो है वो तीन जो है टाइप्स होते हैं कंप्यूटर के। फर्स्ट है एनालॉग कंप्यूटर, डिजिटल कंप्यूटर और हाइब्रिड कंप्यूटर। और सेकंड जो है वो है बेस्ड ऑन साइज, यानी on the basis on based on size, आकार के आधार पे। आकार के आधार पे जो है वो तीन प्रकार के होते हैं, मिनी फ्रेम कंप्यूटर और मैन फ्रेम कंप्यूटर और माइक्रो कंप्यूटर। थर्ड जो है वो है on the basis of purpose, यानी कि उद्देश्य के आधार पे। पर्पस के आधार पे जो है वो कंप्यूटर को दो श्रेणी में रखा जाता है, जनरल पर्पस बेस्ड कंप्यूटर, सामान्य उद्देश्य आधारित कंप्यूटर, और सेकंड है स्पेशल पर्पस बेस्ड कंप्यूटर, विशेष उद्देश्य आधारित कंप्यूटर। सबसे पहले बात करेंगे कार्य प्रणाली के आधार पे या टेक्नोलॉजी के आधार पे या वर्किंग सिस्टम के आधार पे। सबसे पहला जो है वो है एनालॉग कंप्यूटर। एनालॉग कंप्यूटर जो है इसको हिंदी में अनुरूप कंप्यूटर बोलते हैं। इस प्रकार के कंप्यूटर में चरों को सतत रूप से भौतिक मात्रा में या भौतिक रूप से क्या है दर्शाया जाता है, जैसे तापमान, लम, लंबाई, दाब, ऊंचाई आदि तत्वों को मापकर उनको क्या है अंकों में प्रदर्शित करना। उदाहरण के लिए पेट्रोल पंप में लगा जो कंप्यूटर होता है वो क्या है एनालॉग कंप्यूटर का एक सबसे अच्छा उदाहरण है, क्योंकि उसमें जो क्या है पेट्रोल जो है वो क्या है लीटर में मापा जाता है और उसको क्या है प्रदर्शित किया जाता है। नेक्स्ट है डिजिटल कंप्यूटर। सेकंड जो है वो है डिजिटल कंप्यूटर। डिजिटल कंप्यूटर से अभिप्राय उन कंप्यूटर से है जो डिजिटल संकेतों के आधार पर चलते हैं। इनकी जो स्पीड है वो अच्छी होती है और गणना के लिए द्विआधारी अंक पद्धति इसमें क्या है लगी होती है, जिसको क्या है बीट्स कहते हैं। नोटबुक कंप्यूटर, पाम टॉप या पॉकेट कंप्यूटर सब जो है वो इसी के ही उदाहरण है। और थर्ड जो है वो है हाइब्रिड कंप्यूटर, यानी कि इसको हिंदी में बोलेंगे संकर कंप्यूटर। ये यह जो है वो एनालॉग और डिजिटल, एनालॉग और डिजिटल दोनों कंप्यूटर का क्या है मिश्रित रूप है। एनालॉग और डिजिटल इन दोनों का क्या है मिश्रित रूप होते हैं। इस प्रकार के कंप्यूटर में इनपुट और आउटपुट क्या है एनालॉग की सहायता से और प्रोसेसिंग जो है डिजिटल कंप्यूटर की या प्रोसेसिंग में जो क्या है वो डिजिटल कंप्यूटर का क्या है प्रयोग में लाया जाता है। उसके बाद on the basis of purpose, उद्देश्य के आधार पे, तो जैसे मैं बताया था कि उद्देश्य के आधार पे दो प्रकार जो है, दो टाइप्स जो है कंप्यूटर के होता है। नंबर एक जनरल पर्पस बेस्ड, सामान्य उद्देश्य आधारित कंप्यूटर। इस जो कंप्यूटर का निर्माण है वो तरह तरह के कार्य के उद्देश्य से किया जाता है। इनके सीपीयू की क्षमता उनके आधार पर ही होती है। उदाहरण अंतरिक्ष विज्ञान, मौसम विज्ञान, उपग्रह संचालन आदि के उद्देश्य से जो बनाए गए जो कंप्यूटर होता है वो क्या है जनरल पर्पस बेस्ड की श्रेणी में ही आता है। फिर सेकंड है स्पेशल पर्पस बेस्ड कंप्यूटर या विशेष उद्देश्य आधारित कंप्यूटर। ऐसे कंप्यूटर जिनका निर्माण या प्रोसेसिंग किसी विशेष कार्य के उद्देश्य से क्या है या जिसका निर्माण या प्रोसेसिंग किसी विशेष कार्य के उद्देश्य से किया गया हो, ऐसे जो कंप्यूटर है वो क्या है स्पेशल पर्पस बेस्ड कंप्यूटर कहलाते हैं। फॉर एग्जांपल अंतरिक्ष विज्ञान, अंतरिक्ष यात्रा हेतु या विज्ञान या मौसम, चिकित्सा या कृषि को ध्यान में रख के जिनका क्या है निर्माण किया जाता है खास तौर से। नेक्स्ट जो है लास्ट जो है on the basis of size, micro. सबसे पहले जो है वो है माइक्रो कंप्यूटर। आकार जो है बहुत छोटा होता है, यह जो है पर्सनल यूज के कंप्यूटर होता है। इसके इसमें एक व्यक्ति क्या है कार्य कर सकता है। सेकंड जो है वो है मिनी कंप्यूटर। माइक्रो कंप्यूटर से थोड़े बड़े होते हैं।
पीडीपी एट फर्स्ट क्या है, माइक्रो मिनी कंप्यूटर है। इसका विकास जो है उन्नीस सौ पैंतीस, नाइनटीन सिक्सटी फाइव, उन्नीस सौ पैंसठ में डैश कंपनी ने क्या है किया था, या डैश कंपनी ने क्या है सर्वप्रथम मिनी कंप्यूटर बनाया था पीडीपी एट। फिर लास्ट जो है वो है main frame computer. Main frame computer जो है इनका आकार क्या है, बड़ा होता है और इसमें जो है मल्टी प्रोसेसर लगे होता है। इनकी कार्य जो क्षमता है वो अच्छी होती है और इसमें जो है वो एक साथ जो क्या है एक से अधिक लोग क्या है कार्य कर सकते हैं। कंपनियां, बैंक, रक्षा क्षेत्र आदि में क्या है इनका जो है मुख्य रूप से उपयोग में लाया जाता है। सुपर कंप्यूटर जो है इसी के अंतर्गत आता है, इसी श्रेणी में रखे जाता है। भारत का जो पहला जो सुपर कंप्यूटर था वो परम है। सुपर कंप्यूटर के जो मुख्यतः कार्य होते हैं या उपयोग जो होता है वो होता है अंतरिक्ष यात्रा के लिए, मौसम विज्ञान की जानकारी ज्ञात करने के लिए और युद्ध के समय भी क्या है इनको उपयोग में लाया जाता है जो सुपर कंप्यूटर होता है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो। वीडियो पसंद आएगा ज़रूर वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करें। और साथ ही साथ अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे youtube channal को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे youtube channal को सब्सक्राइब करें। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में फिर बात करेंगे किसी नए टॉपिक पे। नमस्कार।